हल्दवानी में आम आदिव पार्टी के मात्य शक्ती समवाद में दिल्ली की MLA आतिशी मारलीनासी ने शशक्त महिला समृदी उत्राखंड के तहत महिलाओं के साथ समवाद थापित किया जहां उन्होंने दिली के अर्वित के जिर्वार के आम आधिप पार्टी सरकार में महिलाओ के शिशक्तिकंड को लेकर किये जा रहे कारियों की विस्तार से परिचर्चा की तो वहीं आथशी मारलेना सी का कहना है कि उत्राखंड के केंदर में 55,000 करोड के बचट से मातर 20% सरकार विकास कारियों में खर्च कर पा रही है और अधिकांश पर सरकारी महिक में के रष्टा चार कारियों में खर्च के जा रहे हैं का कहना है कि उत्राखंड में आगामी चुनाव 2022 में महिलाओं ने आम आधि पार्टी के लिमन बना लिया है और उत्राखंड में सरकार के आने पर इमानदारी से जो दिली मेवी कास्कारियों में वहां की सरकार ने करके दिखाया है और पूरी कारे इमानदारी के साथ आप आज वी पार्टी यहां करके दिखाएगी आज जो ये हल्दवानी में हमारा मात्रशक्ति समवाद हुआ है आप उनके चेहरे का तेज देखिए, उनकी बात सुनिए, आज ऐसा लग रहा है कि हल्दवानी की भी और उत्राखंड की भी महिलाओं ने अपना मन बना लिया है, कि उनके पती चाहे किसको भी वोट दें, वो चाहे कॉंग्रिस को वोट दें, चाहे बीजेपी को वोट दें, उत्राखंड के महिलाओं तो इस बार अर्विन केजरिवाल को वोट देने वाली है, आम अद्मी पार्टी लोटे, देखिए, और अलड़ी 55,000 करोड का बजिट है उत्राखंड का, और आप ये जानते हैं, कि कितना करॉप्शन होता है, मुझे तो अभी किसी में कोई कह रहा था, कि ये करॉप्शन आप 20% नहीं, आप तो 80% करॉप्शन होता है, 20% तो वो है, जो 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 जमीन पर पहुंचता है, ये अभी थोड़ी देर पहले ही किसी ने हमें उत्राखंड में ही कहा, अगर हम 80% भी ना मानें, हम 20% ही मानें, तो फिर भी 11,000 करोड तो हुए, पहली बात, आमादमी पार्टी ने दिल्ली में इमानदारी से सरकार चला के दिखाई, उसी तरह से उत्राखंड में हम इमानदारी से सरकार चला के दिखाएंगे, 11,000 क और जो ब्रश्टाचार में जाता था, उस सब से हम इन स्कीमों का पैसा देंगे, पहली बात, दूसरी बात, जब एक इमानदार सरकार आती है, जो पैसा है, जो अल्रेडी सरकार के पास है, वो तो हम इमानदारी से खर्च करेंगे ही, लेकिन रेवन्यू कलेक्शन भी, जो सर एक्स के माद्धेम से पैसा आता है, वो जब वो इमानदारी से इकठा होता है, तो सरकारी घजाने में भी पैसा बढ़ता है, जो दिल्ली में हमने करके दिखाया है.